सो हे गाइस, तो कैसे हो आप लोग? और मार्केट में यहाँ अभी अप ट्रेंड है दोस्तों। ओके, तो यहाँ पर अप ट्रेंड है मार्केट में, तो अप की ही ट्रेड प्लेस करने की कोशिश करेंगे। ओके, कैंडल की क्लोजिंग हो गई है, वो एक हायर हाई का लेवल है। ओके, वहाँ से कैंडल को रिजेक्ट कर दिया गया है। ओके, तो इस कैंडल की क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है। ओके, तो इसका वेट करेंगे दोस्तों, भी वेट कर लेते हैं, क्योंकि हमने ग्रीन कैंडल की ओपनिंग एंड क्लोजिंग कैसे हुई है वो हमने नोट नहीं किया है वहाँ पर। ओके, बायर्स लगातार अपनी कैंडल बनाए हैं और उन्होंने बॉडी इंक्रीज की है। ओके, तो कैंडल यहाँ पर रिवर्स कर रही है अभी मार्केट में। ओके, यहाँ पर एक वी पैटर्न बनाया जा रहा है और कैंडल को देखते हैं कहाँ पर इसकी क्लोजिंग होती है। ओके, तो उसकी क्लोजिंग हो गई वहीं। अगर कैंडल नीचे आती है तो हम अप डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस कर सकते हैं। ओके, तो कैंडल में स्ट्रॉन्ग ने स्ट्रॉन्गली बायर्स ने रिजेक्ट किया है कैंडल को। ओके ओके, तो वहाँ पर मैंने फिर से दो ट्रेड प्लेस कर दिया है। ओके, अप डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस की है दोस्तों मैंने वहाँ पर। कैंडल को यहाँ पर डोजी वगैरह बनना है मेरे हिसाब से। ओके, नहीं तो फिर कैंडल ग्रीन बन जाएगी, कुछ ऐसा सीन है मार्केट में। ओके, तो यहाँ पर वेट कर लेते हैं कैंडल की क्लोजिंग। ओके, एंड आप देखेंगे कि नॉलेज का पावर क्या होता है मार्केट में। ओके ओके, सब कुछ आपके सामने है दोस्तों। ओके, थ्री ट्रेड मैंने यहाँ पर प्लेस किया था और वो ट्रेड जो है मेरी शॉर्ट शॉर्ट विन हो गई है। ओके, मैंने आपको बताया था कि मार्केट में वी पैटर्न बन रहा है मार्केट में, और मार्केट जो है वो एक अप ट्रेंड मार्केट है। अप ट्रेंड मार्केट में एक सेलर का एक कैंडल आ रहा है सेलर का, वो यहाँ पर लगभग ओके, ये एक रिवर्सल कैंडल होता है मार्केट में। ओके, तो वी पैटर्न तो कंप्लीट होगा मार्केट में, वो हमने पहले पता होना चाहिए कि मार्केट में वी पैटर्न कंप्लीट हो सकता है। और कैंडल की जो क्लोजिंग हुई थी उस स्ट्रॉन्ग कैंडल के ग्रीन कैंडल के 50% के ऊपर ही हुई थी। ओके, तो वो ट्रेड तो मेरी विन हो गई है। एंड ये कैंडल अभी ग्रीन बन रही है एंड इसको जो ऊपर से रिजेक्शन आ चुकी है। ओके, डायरेक्ट ओपनिंग दे रहे हैं, ऊपर से रिजेक्शन है कैंडल को और कैंडल नीचे आ जाए तो हम एक अच्छा खासा अप की ट्रेड प्लेस कर सकते हैं मार्केट में। ओके, कैंडल जो है वो तो डोजी वगैरह बन सकती है मार्केट में ये कैंडल, तो हम अप की ट्रेड प्लेस कर सकते थे इस कैंडल पर, बट मार्जिन सेफ्टी से। ओके, अभी जो है सेवेंटी परसेंट दे रहा है तो यहाँ से हम निकल लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर दोस्तों गिर चुका है परसेंटेज। ओके, तो चलो देखते हैं, दो तीन ट्रेड और प्लेस करते हैं, उसके बाद निकलते हैं, फिर नाइट में देखते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, फिर नाइट में क्या होता है वहाँ पर। अभी कैंडल को रिजेक्शन आ चुकी है ऊपर से। ओके, कैंडल जो इसका ब्रेकआउट कर दे तो हम अप डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस कर सकते हैं इजीली। वेट करेंगे। ओके, वहाँ पर जहाँ पर मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन रखी है वो एक लेवल है मार्केट में। ओके, तो ओके, यहाँ पर मैंने अप की ट्रेड प्लेस कर दी है दोस्तों। ओके, अप की ट्रेड प्लेस मैंने तो कर दिया है वहाँ पर। ओके, बट दिक्कत वही हो जाती है कि वी पैटर्न कंप्लीट हो रहा है। ओके, वी पैटर्न कंप्लीट हो रहा है और कैंडल को ऊपर से रिजेक्शन है दोस्तों। ओके, बट वेट, क्योंकि अप ट्रेंड है मार्केट में, अप ट्रेंड है मार्केट में, तो हम सेलर के साथ नहीं जाएंगे। ओके, अभी बाइंग प्रेशर है। ओके, तो वेट कर लेते हैं क्योंकि वहाँ पर ग्रीन कैंडल का अपर वीक है जो अभी भी उस वीक पर गैप है, इसी वजह से मैंने यहाँ पर ट्रेड प्लेस किया है मार्केट में। ओके, ट्रेड मेरी डीप विनिंग पर चल रही है एंड यहाँ पर देख लेते हैं तो यहाँ पर मार्केट में डाउन ट्रेंड है, लगभग ट्रेंड है दोस्तों अप, लेकिन आप देख रहे हो कि मार्केट में करेक्टिव वेव जो है वो डाउन ट्रेंड है। ओके, तो यहाँ पर क्या चल रहा है सीन। ओके, तो अभी इसकी क्लोजिंग देखते हैं। कैंडल को दिक्कत आ रही है उस स्ट्रॉन्ग कैंडल रेड कैंडल के फिफ्टी परसेंट से। इवनिंग स्टार का पैटर्न बनाया गया है मार्केट में और कैंडल जो है मुझे अभी कंटिन्यूशन कैंडल दे रही है कि मार्केट ऊपर जा सकती है। ओके, बट वेट, कैंडल को रिजेक्शन कहाँ से आई थी? कैंडल को रिजेक्शन इस लेवल से आई थी मार्केट में। ओके, अभी भी उस वहाँ पर अभी भी वीक का अभी गैप है। ओके, तो बायर्स फिर से रिकवरी कर रहे हैं मार्केट में। ओके, अगर इसको इंगल्फ कर देता है तो हम अप डायरेक्शन की ओर जा सकते हैं, बट फिर भी की लेवल का ब्रेकआउट होता है तो हम बायर के साथ वहाँ पर कंटिन्यू कर सकते हैं, बट वेट।
ओके, तो यहाँ पर दोस्तों हम अप के लिए जा सकते हैं। वहाँ पर देख रहे हो कि इवनिंग स्टार का की लेवल है और वहाँ पर जैसे मैंने बताया था कि हम बायर के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं। ओके, कैंडल ने यहाँ पर गैप डाउन कर दिया है और वो गैप डाउन है उस इवनिंग स्टार के की लेवल के नीचे ही गैप डाउन है। ओके, तो मैंने यहाँ पर अप की ट्रेड प्लेस कर दिए दो। ओके, गैप डाउन हो रहा है, उसका ब्रेकआउट करने के लिए हो रहा है। और जैसे मैं मैंने बताया था कि अभी भी उसके वीक पर अभी भी देखो गैप है, ओके, इतना गैप बचा हुआ है, तो वो गैप कौन फुलफिल करेगा? बायर्स का गैप है ना वो, तो बायर रिकवरी करेंगे, तो वो रिकवरी कर रहे हैं। एंड नेक्स्ट देखते हैं पेयर। ओके, तो यहाँ पर मार्केट में एक न्यू हाई लग चुका है। ओके, तो चलो देखते हैं कैंडल की जो क्लोजिंग हो गई है वो कौन सा राउंड नंबर है वो देख लेते हैं पहले हम। ओके, जहाँ पर इसकी क्लोजिंग है। ओके, 380 का राउंड नंबर है। ओके, कैंडल जो है अभी रेड बन रही है, सेलर्स आ रहे हैं, एक लेवल से आ रहे हैं दोस्तों। ओके, वो लेवल मैं यहाँ पर लगा दे रहा हूँ सिंपली। ओके, ये लेवल है, इन्होंने उसको टच किया है और वहाँ पर रिवर्स हो रहे हैं। तो देखते हैं यहाँ पर क्या हुआ है। ओके, कैंडल तो ग्रीन बन गई, ट्रेड मेरी विन हो गई। ओके, तो कैंडल यहाँ पर अभी अभी भी गैप है उस लेवल पर, हॉरिजॉन्टल लाइन पर, उसका फुलफिल करने की कोशिश चल रही है वहाँ पर। ओके, तो इसकी क्लोजिंग देखते हैं, बायर्स यहाँ पर मौजूद हैं कि नहीं। ओके, इसकी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है मार्केट में। ओके, तो उसकी क्लोजिंग तो हो गई है मार्केट में। कैंडल नीचे आए तो अप की ट्रेड हो सकती है मार्केट में। ओके, मेरे को बायर्स की एंट्री भी चाहिए ट्रेड। ओके ओके तो ओके, तो यहाँ से इसको स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन थी दोस्तों। कैंडल अगर उसके नीचे आ जाए हॉरिजॉन्टल लाइन उसके, ओके 370 के राउंड नंबर के नीचे आ जाए तो ट्रेड वहाँ से अप डायरेक्शन की हो सकती है। ओके, तो इसको यहाँ पर ग्रीन बना दिया गया है। ओके, तो वेट कर लेते हैं, ये कैंडल अभी क्या बनती है लास्ट में, इसकी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है। ओके, हमें पता है ये कौन सा कैंडल है, वो हमें पता है दोस्तों। ओके, आपको नहीं पता। ओके, दो कैंडल को यहाँ पर रिट्रेसमेंट बनाया जा सकता है मार्केट में। ओके ओके, वेट करेंगे यहाँ पर। ओके ओके, ओके, इसका तो वेट कर सकते हैं मार्केट में, फ़िलहाल तो करना पड़ेगा हमें वेट। ओके, जो बायर्स आए हैं वो एक हायर हाई से आए हैं दोस्तों। ओके, तो यहाँ पर इसको रिट्रेसमेंट बना दिया जाएगा। ओके, वो श्रिंक हो रहे हैं, तो यहाँ पर सेलर देखते हैं, सेलर क्या है कहता है हमें यहाँ पर। ओके, तो ट्रेड मेरी यहाँ पर तो ये शॉर्ट शॉर्ट थी, बट ट्रेड मैंने नहीं ली यहाँ पर। ओके, क्योंकि बायर हमें कंटिन्यूशन साइन दे रहा है मार्केट में। ओके, उसको रिट्रेसमेंट बना दिया गया है मार्केट में, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। ओके ओके, कैंडल को रिजेक्शन है दोस्तों। ओके, अभी भी इस स्ट्रॉन्ग कैंडल का जो ग्रीन कैंडल है वो ओके कैंडल ऊपर गई है, अभी ऊपर से रिजेक्ट कर दिया गया है इस कैंडल को। तो वहाँ पर मैंने दो ट्रेड प्लेस कर दिया है डाउन की। ओके, मेरे को यहाँ पर कोई शॉर्ट ही नहीं थी इस ट्रेड पर, बट मैंने प्लेस कर दिया है डाउन की। अभी इसकी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है। ये ट्रेड शायद मेरी लॉस हो सकती है। ओके, क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमें रुकना चाहिए था दोस्तों, मार्केट में अप ट्रेंड है। ओके, अप ट्रेंड है तो बायर्स कहीं से भी आ सकते हैं, तो ट्रेड हमें नहीं लेनी चाहिए थी यहाँ पर। ओके, बट मैंने सेलर का साथ दिया है मार्केट में, तो ये कैंडल रेड बन गई है। ओके, मैंने यहाँ पर फिर से ट्रेड प्लेस कर दिया है डाउन की। तो ट्रेड तो मेरी रिफंड हो गई है दोस्तों। ओके, और मैंने यहाँ पर डाउन की ट्रेड प्लेस कर दी है। क्यों कर दी है? क्योंकि वहाँ पर एक देख रहे हो, एक वहाँ पर रेजिस्टेंस बन रहा है, और वो रेजिस्टेंस कहाँ पर है? वो सेलर के लोअर विक पर है, उसके नीचे ही क्लोजिंग कर रहा है। तो नेक्स्ट कैंडल डाउन जानी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। ओके, तो मैंने वहाँ पर दो ट्रेड प्लेस कर दिया है। अभी इसकी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है। ओके, ट्रेड मेरी विन हो गई है। ओके, तो चलो मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, एंड थैंक यू.